Welcome to my YouTube channel Learning with Dignity. My name is Garima. आज हम करेंगे class ninth English N C E R T Moment supplementary reader का चैप्टर टेन द बेगर का सेकंड पार्ट। इसका फर्स्ट पार्ट का लिंक आप डिस्क्रिप्शन से देख सकते हैं। So continue the chapter. Part 1 में हमने पढ़ा था कि जो एडवोकेट सरजी थे वो उस बैगर को अपने घर ले आए थे इस शर्त पे कि वो काम करेगा, और उन्होंने उसको लकड़ी काटने का काम दिया था। लकड़ी काटने के बाद उन्होंने उसको हाफ रूबल यानी लगभग 50 कोपैक्स दिए और फिर कहा कि महीने के पहले दिन वो आ सकता है और लकड़ी काट सकता है, हम हमेशा उसके लिए काम तैयार रखेंगे और वो यहाँ आकर काम कर सकता है। On the first day of the month the waif made his appearance and again earned half a rouble. और महीने के पहले दिन वो फिर से आया और उसने आकर फिर से हाफ रूबल कमाए। वेफ वर्ड दिया है उसी के लिए, बैगर के लिए। अब वो बैगर नहीं था, वेफ मतलब होता है आवारा, जिसके घर बार ना हो, इसलिए वेफ वर्ड का यूज़ किया गया है। Although he could barely stand on his leg, जबकि वो अपने पैरों पे ठीक से खड़ा भी नहीं हो पा रहा था। From that day on he often appeared in the yard, और उस दिन से वो अक्सर वहाँ पर दिखाई पड़ता था। And every time work was found for him, और हर बार उसके लिए कोई ना कोई काम होता था। Now he would shovel snow, अब वो या तो बर्फ़ जो गिरती थी वो, अ, फावड़ा होता है जिससे खोद कर बर्फ़ हटाता था। Now put the wood shed in order, जो वुड शेड में लकड़ियाँ इधर उधर पड़ी होती थी उनको सही से क्रम में लगाता था। Now beat the dust out rugs and mattresses, तो जो भी धूल होती थी कालीन में, रग्स होते हैं कारपेट्स और मैट्रेसेस होते हैं गद्दे, तो जो भी धूल गर्दा होती थी उसको, उसको झाड़ने का काम दिया जाता था। Every time he received from 20 to 40 kopecks, और हर बार वो इसके लिए 20 से 40 कोपैक्स कमा लेता था। And once even a pair of old trouser were sent out of him, तो फिर एक बार की बात है कि उन्होंने पैसों के साथ साथ उसको पुराने कपड़े जैसे हम लोग दे देते हैं ज़रूरतमंदों को, तो उन्होंने एक पुरानी पैंट जो है उसको दी थी। When Sergei moved into another house, जब सरजी दूसरे घर में जा रहे थे जो उन्होंने किराए पर लिया था, तो उन्होंने उसको अपनी मदद के लिए, जिससे कि सामान की पैकिंग कर दे या फिर हॉलिंग ऑफ द फर्नीचर, जो फर्नीचर है उसको एक जगह से दूसरी जगह खिसका दे, ले जाए। The time of the waif was sober, gloomy and silent. लेकिन इस बार जो वेफ यानी वो बैगर था वो काफ़ी ज़्यादा सीरियस था, काफ़ी दुखी था और काफ़ी शांत दिख रहा था। He hardly touched the furniture, वो काफ़ी मुश्किलों से फर्नीचर को छू पा रहा था, हिला पा रहा था। And walked behind the wagon hanging his head, और अपना सर लटकाए अपनी गाड़ियों के पीछे पीछे चला जा रहा था। वैगन होते हैं कार्स।
Not even making the pretence of appearing busy और ये भी नहीं दिखा रहा था कि वो काफ़ी बिजी है। He only shivered in the cold क्योंकि वो ठंड से कांप रहा था and became embarrassed when the carters jeered at him for his idleness his feebleness and his tattered fancy overcoat और जो भी उसके साथ इर्द गिर्द उसके काम कर रहे थे, वो उसका मजाक बना रहे थे और वो शर, उसको शर्मिंदा कर रहे थे कि ये देखो कितना आलसी है, कितना कमज़ोर है, क्या ये काम कर पाएगा। After the moving was over Sergei sent for him और जब ये सब सामान एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाने का काम हो गया, घर बदल दिया गया तो उसको सरजी के पास भेजा गया। Well I am happy that my words have taken effect he said तो सरजी ने उससे कहा कि देखो मैं बहुत खुश हूँ कि मेरे जो शब्द थे, जो मैंने तुमसे कहा था, उसने तुम पर काफ़ी असर डाला। हैंडलिंग हिम अ रोबल और फिर उसको एक पूरा रोबल दिया, यानी अभी तक उसको ट्वेंटी से फोर्टी कोबैक्स तक मिलते थे, आज उसे एक रूबल यानी हंड्रेड कोपैक्स मिले थे। हेयर फॉर your pen और ये तुम्हारे दर्द के लिए, जो तुमने दर्द सहकर काम किया, मना नहीं किया। I see you are in sober and have no objection to work मैं देख सकता था कि तुम तकलीफ़ में थे, तुम्हें कमज़ोरी थी, फिर भी तुमने काम को लेकर कोई भी ऑब्जेक्शन नहीं दिखाया। What is your name तो पहली बार उन्होंने उससे नाम पूछा उसका तो उसने बताया लशकॉफ। तो बैगर ने अपना नाम लशकॉफ बताया। Well Lushkoff I can now offer you some other cleaner employment can you write तो सर जी ने कहा, मैं तुम, मैं चाहता हूँ कि मैं तुमको दूसरा एक काम बताऊँ, क्या तुम कर सकते हो? क्या तुम्हें लिखना आता है? तुम लिख सकते हो? तो लशकॉफ ने कहा हाँ मैं लिख सकता हूँ I can then take this letter to a friend of mine tomorrow तो फिर ये मेरा दोस्त को एक पत्र लिख, मैंने लिखा है, इसे तुम उसके पास ले जाना and you will be given some copying to do और वो तुम्हें कुछ नकल करने के लिए, लिखने के लिए देगा। वर्क हार्ड बहुत मेहनत करना एंड don't drink शराब बिल्कुल मत पीना and remember what I have said to you good bye और ये चीज़ हमेशा याद रखना जो मैंने तुमसे कहा है। और फिर ये कहकर उन्होंने उससे गुड बाय कहा। Pleased at having put a man on the right path, Sergei tapped Lushkoff kindly on the shoulder and even gave him his hand at parting. और फिर वो इतने खुश हो गए थे उस व्यक्ति से कि मैंने उसको सही रास्ता दिखाया, इसलिए उन्होंने उसके पीठ पर थपथपाया, उसके कंधे पर, और फिर उससे हाथ मिलाया और फिर वहाँ से वो चला गया। Lushkoff took the letter and from that day forth came no more to the yard for work. Lushkoff ने वो पत्र लिया और उस दिन से वो यार्ड में काम करने के लिए नहीं आया। टू इयर्स वेंट बाय अब दो साल बीत गए थे। Then one evening एक शाम की बात है, as Sergei was standing at the ticket window of the theatre paying for his seat. तो सरजी जो थे शाम के समय एक सिनेमा हॉल में थिएटर के पास खड़े होकर खिड़की पर टिकट खरीद रहे थे अपनी सीट के लिए।
He noticed a little man beside him. उन्होंने नोटिस किया कि उनके बगल में एक छोटा व्यक्ति खड़ा हुआ है जिसका कोट का कॉलर है, कर्ली फर है और उसने एक सिल्क स्किन की कैप पहनी हुई है। जो कैप है उसकी वो काफ़ी मखमली टाइप की है। This little individual timidly asked the ticket seller for a seat in a gallery. और वो जो छोटा सा इंडिविजुअल यानी जो व्यक्ति था उसने काफ़ी झिझकते हुए टिकट सेलर जो टिकट बेच रहा था उससे पूछा कि क्या गैलरी में मुझे सीट मिल सकती है, and paid for it in copper coins. और उसने कॉपर के कॉइन्स जो थे उसमें पेड किया, यानी पहले कोपेक था तो कोपेक से बढ़कर अभी कॉपर कॉइन्स हो गए। लशकॉफ, is that you? तो उसने पूछा, अ, सरजी ने, उसको थोड़ा सा ऐसा लगा कि ये लशकॉफ है, तो उनका लशकॉफ ये तुम ही हो। Recognising the in the little man his former wood chopper, और उन्होंने पहचान लिया कि ये वही पहले वाला लकड़ी काटने वाला व्यक्ति है जिसने मेरे यहाँ काम किया था। और उन्होंने कहा, Lushkoff, how are you, what are you doing, how is everything with you? तो उन्होंने कहा तुम कैसे हो और आजकल क्या कर रहे हो और तुम्हारे साथ सब कुछ ठीक है। All right, I am a notary now. और उन्होंने कहा कि अब मैं बिल्कुल ठीक हूँ और अब मैं एक नोटरी हूँ। नोटरी होता है जो कानूनी मामलों में विशेष रूप से जो डॉक्यूमेंट्स हैं उस पर साइन करने के लिए उस पर अधिकार होता है। तो पहले तो उसको लेखन का काम आता था, लिखित काम आता था, अब वो कानूनी तौर पर अब कानूनी मामलों में काम कर सकता था, साइन वगैरह कर सकता था और बाकी लिखित कार्य कर सकता था। And I am paid thirty five rouble a month. और अब उसने बताया कि मुझे महीने के पैंतीस रूबल मिलते हैं, यानी जिस इंसान को फाइव कोपेक नहीं मिलते थे भीख में, उसको अब थर्टी फाइव रूबल्स यानी three hundred, three thousand five hundred kopecks मिलते हैं। तो उसने कितना चेंज कर लिया था अपने आप को। Thank heaven, that's fine, I am delighted for your sake. और फिर उसने कहा भगवान का शुक्र है, ये सब बहुत बढ़िया है और मैं बहुत खुश हूँ तुम्हारे लिए। I am very very glad Lushkoff. और ये सारी बातें सरजी कह रहे थे क्योंकि सरजी बहुत खुश थे। You see, you are my godson in the sense, क्योंकि तुम मेरे लिए एक, अ, भगवान के बेटे हो, मतलब तुमने मेरी बात मानी, मैं तुम्हारे अंदर परिवर्तन ला सका, मुझे बहुत खुशी है। I give you a push along the right path, you know. तुम्हें पता है मैंने तुमको एक सही रास्ता दिखाया था। Do you remember what a roasting I gave you? ये तो उसने कहा तुमको याद है कि मैंने तुमको धिक्कारा था, रोस्टिंग मतलब तुमको गलत बातें सुनाई थी, मतलब भला बुरा कहा था, लेकिन तुमने उन बातों को सुना, समझा और उनसे सीख ली। I nearly had you sinking into the ground at my feet that day, क्योंकि उस दिन मैंने तुम्हें अपने पैरों में पड़ा हुआ देखा था और इस तरह की बातें तुमसे कही थी। Thank you old man for not forgetting my words. और फिर उसने कहा कि शुक्रिया, तुमने मेरे शब्दों को नहीं भुलाया। Thank you too said Lushkoff. और लशकॉफ ने भी कहा कि आपका भी शुक्रिया। If I hadn't not come to you then I might still I have been calling myself a teacher or a student this day. Yes, by flying your protection I drag myself out of a pit. तो उसने बताया कि अगर मैं उस दिन आपसे नहीं मिलता और आपको मैं झूठ नहीं बोलता कि मैं टीचर हूँ या फिर स्टूडेंट हूँ और इस तरह के हालात नहीं होते और आप मुझे सही रास्ता नहीं दिखाते तो आज मेरी जो हालत है वहीं की वहीं होती, मैं आज एक भिखारी ही होता। I am very glad indeed, और मैं भी बहुत खुश हूँ इस बात को लेकर। Thank you for your kind words and deeds. तो उसने कहा आपके शब्दों का और आपके कामों का बहुत शुक्रिया। I am very grateful to you and to your cook. और मैं आपका और आपके रसोइये का, जो ओल्गा थी, उसका काफ़ी आभारी हूँ। God bless that good and noble woman. और फिर उसने ओल्गा यानी जो वो कुक थी उसका शुक्रिया अदा करा और कहा कि भगवान उसकी रक्षा करे। But strictly speaking it was your cook Olga who saved me. और उसने ये भी बताया कि अगर मैं बताऊं तो केवल आपकी रसोइया ही जो थी, जो आपके लिए खाना पकाती थी, जिसका नाम ओल्गा था, उसी ने मेरे को बचाया। How is that? ये कैसे हो सकता है? When I used to come to your house to chop wood she used to begin, oh you sot you, oh you miserable creature. तो जिस दिन मैं तुम आपके घर आया था लकड़ी काटने के लिए, उसने मुझसे कहना शुरू किया, मुझे स्कोल्ड करना, धिक्कारना शुरू किया कि तुम जो हो एक ऐसे कष्टदायक प्राणी हो, there is nothing for you burn ruin, और तुम तो इतना बर्बाद हो चुके हो, तुम्हारा कुछ नहीं हो सकता। And then she would sit down opposite me and grow sad, और फिर वो मेरे सामने बैठ गई और काफ़ी दुखी हो गई। Look into my face and weep, और मेरा चेहरा देखकर रोने लगी। ओ you unlucky man, और तुम बदनसीब आदमी, there is no pleasure for you in this world and there will be none in the world to come. और तुम्हारे लिए इस दुनिया में कोई खुशी नहीं है, तुम कुछ नहीं कर सकते, तुम्हारे लिए कुछ नहीं हो सकता। You drunkard, तुम पियक्कड़ हो। मतलब वो मैं नशे में था तो उसको बहुत बुरा लग रहा था और वो मुझे बुरा बुरा सुना रही थी। You will be burn in hell, तुम नर्क में जलोगे। Oh you unhappy one, and so she would carry on. और फिर वो मुझे बहुत बुरी बुरी चीज़ें सुनाती रही। उसके शब्द जो थे वो मुझे अंदर तक चोट पहुंचा रहे थे। You know in that strain, और आपको पता है वो कितने तनाव में थी। I can't tell you how much misery she suffered. आपको पता है, मैं बता नहीं सकता कि उसको ये शब्द कहते कितना कष्ट हो रहा था, मैं महसूस कर पा रहा था। How many tears she shed for my sake. Tears होते हैं आंसू, और आपको मालूम है इतना सब बुरा बुरा कहने के बाद उसने मेरे लिए, मेरी खातिर कितने आंसू बहाए। But the chief thing was, लेकिन सबसे बड़ी बात ये थी, she used to chop the wood for me, वो मेरे लिए लकड़ियाँ काटती थी। Do you know sir that I did not chop one single stick of wood for you. और यहाँ पे देखिए कितनी बात, बड़ी बात आ गई सामने। आपको पता है सर, मैंने आपके घर में आपके लिए एक भी छोटी सी लकड़ी नहीं काटी। She did it all, ये सारा काम वो खुद करती थी। This Why this saved me why I changed why I stop drinking at the sight of her I can't explain क्यों मैं बच पाया? कैसे मैं बदल गया? क्यों मैंने पीना छोड़ दिया, शराब पीना छोड़ दिया? मैं आपको ये बयां नहीं कर सकता, मैं आपको एक्सप्लेन नहीं कर सकता। I only know that owing of her words and noble deeds मैं केवल ये जानता हूँ कि उसके जो शब्द थे और उसके जो अच्छे कार्य थे a change took place in my heart मेरे दिल को उसने बदल दिया। She set me right and I shall never forget it उसने मुझे सही रास्ता दिखाया और क्या गलत है, क्या सही इसकी पहचान कराई। मैं उसे कभी नहीं भूल सकता। However it is a time to go now और फिर कहा, ठीक है, अब ये समय है मेरे जाने का। There goes the bell घंटी बजती है। Lushkoff bowed and departed to the gallery Lushkoff Lushkoff ने uh, उनको बो किया मतलब झुककर नमस्ते करी और फिर वो गैलरी की तरफ़ चला गया। तो ये स्टोरी फिनिश हो गई। आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। And thank you so much for watching.
पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।